सर्व मंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरन्य त्रियंबिके गौरी नारायनी नमास्त पे शिवे साधिके अ Spider-Man कर दो कि अपिए कर दो कि अपिए। कर दो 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 कर आजे अस्त उदयकी वीना प्रतिक्षन प्रतिकन खण मेरे वाजे अस्त उदयकी वीना प्रतिक्षन प्रतिकन खण मेरे ना, ना, विशुरा. सब विशुरा. क्या होगा गुरुजी .गले में जानी ना होगी तो तांक आखाख लगाएगी लगता है, गले में कुछ खराश हो गई है, यह क्या है किरन, अरे यह क्या बताएगी, मैं सब जानता हूँ, आजकल की पोंद को, पहलियों के साथ ही दोदर भटकना, देर रात तक चिला चिली करना, जो मन में आए खाना पीना, यह संगीत सिप्रेम के लक्षा है, ऐसा में जासरे संगीत के उचाईयों को छोना है या नहीं, उसके लिए गुरुजी के चरणों में मन प्राण से अपने आपको समर्पित करो, सौरी गुरुजी, सौरी गुरुजी, हम दो चार दिन के बाद आएगे, तब तक अपने गले खरा साफ करके रखना, नमस्ते जी, अरे तुम्हारे गुरुजी को मुझसे क्या प्रॉब्लम है, छोड़ना यार, यह तुम्हा का रोजका नातक है, अच्छा सुन, वो नियोज पाटी के टिकेट्स लेके आई, यूू। आया हूँ यारो, दिल अपना देके, आँखों में चहरा, किसी का लेके, वो दिल का कातिल, दिल बर हमारा, जिसके लिए मैं हुआ आवारा, मिलते ही जिसने, चूमा था मुझको, फिर ना पलटके, देखा तबारा, और इसलिए दोस्तों, मैंने फैसला किया, कि फिर कभी किसी से प्यार नहीं करूँगा, कभी किसी लड़की को अपना दिल नहीं दूँगा, कभी किसी लड़की को अपना दिल नहीं करूँगा, कभी किसी लड़की करूँगा, अब ये दिल दरेगा, हम तो जान देकर, यू ही मर मिटे थे, सुन लो ऐ हसीनो, ये हम से अब नहोगा, ऐसा जखम दिया है, जो ना फिर भरेगा, हर हसीन चहरे से, अब ये दिल दरेगा, हम तो जान देकर, यू ही मर मिटे थे, सुन लो ऐ हसीनो, ये हम से अब नहोगा, ऐसा जखम दिया है, रसीले होट, छलकते गाल, मस्तानी चाल, बुरा कर्द हाल, पलक भड़के, के दिल धड़के, उमर की उठान, कड़कती कमान, काति अदा, सालिम हया, मेरे खुदा, मेरे खुदा, शोला बदन, दहका चमन, मगर यारो, हम तो जान देकर, यू ही मर मिटे थे, सुन लो ऐ हसीनो, ये हम से अब नहोगा, ऐसा जखमतिया है, रसले हूंट, छलत देगा, मस्ता नीचा, बुरा करते हा, पना थड़के, आएं कितल थड़के, उमर के उठा, खड़कती कमा, कातिल अदा, सालिम हया, मेरे खुदा, ओ मेरे खुदा, तू जो कहे तो तारों में तुझे लेकर चलू, तू जो कहे तो कदमों में उन्हें लाडाल दू, सीने से लगा के ये बटन कर दू गुलाबी, चहरा चूम खलके मैं बना दू आपता भी, हे, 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 लालाला, ला, हम तो जान देकर तुम पे मर मिटे है, कौन प्यार तुम से इतना करेगा, ऐसा जखम दिया है, जोना फिर भरेगा, हलहसीन चहरे से अब ये दिल दरेगा, ऐसा जखम दिया है, आया हूँ यारो, दिल अपन लेके, आखों में चहरा, किसी का लेके, कोई न कोई, मेरा बिल होगा, यही पे कहीं, चंपाही होगा, Thank you, thank you. And I wish you all a very happy new year. All the best. ये बिस्कूट और ये ब्रेट का पाकी, और कुछ चाहिए? जी ने, कितने हो रहे? 15 रुपी है. परीदा बेर, ये रोईत कुमर, तुमारे उपर के इफलेट में रहता है, सारा दिन चिलाता रहता है, ते सुनके तुमारे कान नहीं पक जाते है? सेट जी वो रियास करता है, उसकी लगन है, मुझे उससे कोई परिशानी नहीं होती है. अरे ओ प्रकाश, क्या सुबा सुबा हिसाब लगा रहे हो, चलो चाय भाई नहीं पिनी है क्या? क्या बताओ मूलचन भाई, तीन मैने का हिसाब बाके ये रोहित कुमार का, कपड़े तो नहीं नहीं सिलाता है, लेकिन सिलाई के पैसे का पता ही नहीं है, अरे उदार तो हमेरा भी इतना चड़ गया है, इतना चड़ गया है कि किसको बतावे? अरे वो कनया, आओ आओ चावे पीते, चल भाई, चाट कर, ये सब कसूर तेरा है, खुद रहता है वो गयरत के पीछे के कमरे में, और इतना बड़ा घर दे दिया किराय पे वो गवये को, अभी तक किराय नहीं मिलाए ने? अरे नहीं मिलाए तो मिल जाएगा, आदमी ये मस्त है, कैसे है रोहित? दो फ्राइंडा, चार टोस्ट, पटर, जैम और एक स्पेशल चाय, मिला, मिस्टर रोहित कुमार, जम्शे सेट, साहिब जी, साहिब जी, केमचो, केमचो बेमचो छोड़ो मुद्डा की बाट करो, अरे हाँ, आपका दो मैने का बिल न, बस आज पहली है, तीस से दे रहता हूँ, ठीक है, क्या बल्या, तीस टैक, हाँ, तीस में और पहली में कितन दिन का फरक है? एक दिन का, बस, तीस और पहली में, बावा को भी टोपी पेना रहा है, और क्या? अरे रोहित, कल राट को तो तेरा शो था, कैसे गया? अरे, कनाया जी, हंगामा था, हंगामा. बस, मैं गाराद और पबलिक दिवानी हो रही थी, और लडकिया, ओ, लडकिया तो मुझ पे निच्छावर हो रही थी, निच्छावर. कनाया जी, मेरी नजरें सिर्फ एक लड़की तो, क्या आखे थी उसके, क्या चेहरा था उसका? सुभान अल्ला, सुभान अल्ला, और बस, प्रोग्राम खत्म हो और पता नहीं काँ चली गई. कनाया जी, वो लड़की अगर मेरी जिंदगी में आ जाए, तो मैं ऐसे गाने बनाऊंगा, ऐसे गाने बनाऊंगा, कि दुनिया देख ती रहे जाएगी. ये सपने तो सभी देखते हैं, रोहित कुमार, लेकिन हर कोई थोड़ा किशोर कुमार बन जाता है. ए मुल्चन, तु आटे दाल का भाव जानने वाला, कलाकार की कदर क्या जाने? देखना, एक दिन अपना ये रोहित कुमार, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा गायक बनेगा. चेस! चेस, चेस, चेस! सलापे सुनी नी राये? एक लेन, वो देख महरा को. सलाप कल शाम के शो की कमाई गिन रहा. कम से कम पचास साथ हजार रुक में बनाया होंगे उसने कल के शो की. और हमें एक पैसा भी नहीं है. सलाप. महरा साब नया साल मुबारक हो. नया साल में क्या खास बात है? वही दिन वही राते हैं. पैसे कल का शो बहुत शांदार रहा नहीं? ठीक था. ठीक था? कि तुम अपने आप को स्टार समझे लगे? आरी स्टार? सर मैं तो तुम्हें तो मेरा शुक्र गुजार होना चाहिए कि मैंने रिस्क लेकर के तुम्हें इतनी बड़ी गैदरी में गाने का मौका दिया. वड़र तुम जैसे पर्टीजर आर्टिस्ट हार्मोनियम लेकर के सलकों पक गाते फिरते हैं और कोई दोग कोडी भी नहीं देता. एहसान फ्रामोश! हाई! हाई! ये क्या बत्तमीजी है? तुम्हें गाना गाने आते हो लड़के उस आख लड़ाने के लिए नहीं? सर मैं आखिंग लड़ा था सर मैं तो सर्फ उसको.. सिरा! मेरी वज़े से आपको डांट पड़ी अरे नहीं नहीं मेरा साब की डांट खाए बगर मेरा पेट नहीं भरता हाँ, बुलिया मैं आपसे गाना सिखना चाहते हूँ मुझसे? देखे, I think you are fantastic singer, you are really wonderful और क्या गाना लिखते हैं आप? आपका गाना सुने के बाद मैं भागल हो गई हूँ मैं और कुछ सोच ही नहीं सकती हूँ I mean crazy आपका शो देखने के बाद मैं सारी रात नहीं सो सकी वो गाना मेरी कानों में गुशता रहा आप जानती है कि शो के बाद मैं भी रात बर सो नहीं पाया क्यों? क्योंके एक नई धुन ने मुझे रात बर जगाय रखा आप सुनेंगे? Of course Hold this राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जीगर तोनों घायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया Fantastic! Wonderful! कितना खुबसरुत गाना है So romantic! मुझे ऐसे गाने-गाने है नौशास्ति-संगीत आप मुझे ऐसे गाने सिखाए न Please! मैं बहुत मैनद करूंगी No problem Great! Wow! राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जी कर दोनों खायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जी कर दोनों खायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया हो राहों से राहे बाहों से बाहे मिलके भी मिलती नहीं हो होता है अकसर अर्मा की कलिया खिलके भी खिलती नहीं है फिर भी न जाने क्यों नहीं माने फिर भी न जाने क्यों नहीं माने दिवानों दिल बेकरार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया हुआ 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 है रानी को देखो नजरे मिली तो आखे चुराने लगी हुआ करती भी क्याव सर को छुपा के पंगला घुमानि लगी राजा ने ऐसा जादू चलाया ना करते करते इकरार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जी गर दोनों खाय हुए तेरे नजर दिल के पार हो गया किरन हम लोग शादे क्यों नहीं कर लेते हैं क्या आम सीरियस मैंने इसके बारे में कभी सोचा नहीं है मैंने तिसर एक छीज के बारे में सोचा है क्या मेरा करिया, मेरा संघीत मैं इस देश की नमर वन सिंगर बना चाथे हूँ वो तो ज़रब मुश्किल है क्यों up कि वह जगा तो कबसे मेरी लिए उख है किरन, हम दोनों का एक ही सपना है, इससे अची बात और क्या हो सकती है, हमारी एक ही मंजल है, हम दोनों वा साथ पहुंचेंगे बोलो, तुम मुझसे शादी करोगी? यह बताईए कैसे आना हुआ? पिताजी एक बहुत मशूर गायक है तो आप गायक है Sir, actually मैं एक composer हूँ मैं अपने गाने खुधी गाता ओ खुधी बनाता हू. शास्त्री संगीत? नो, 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 क्लासिकल व्लासिकल नहीं, मैं तो हलके पुलके गीत गाता हूँ, हलके पुलके, कितने हलके, आप समझे नहीं, मैं वो गीत गाता हूँ जो दिल को लोबाते हैं, ये गाना कहां गाते हैं आप, फिलाल तो मैं एक होटल में गा रहा हूँ, होटल में गाना, मेर मैं पेटी लटका है इधर उधर घूमना किसी ने दस डाल दिये किसी ने पाँच किसी ने कुछ बस बॉत हो गया मैं अपना या करियर डिसकस करने नहीं आये था तो किसलिए आये थे आप किरन मैं जा रहा हूँ रोहित रुक जा रोहित मेरी बात तो सुनो रोहित प्लीज रोहित मैंने रोहित को यह इसले नहीं बुलाय था किया आप उसके बेज़त्ति करें तुम मुझे मुर्क समझती हो पहले ही नजर में भाब गया था तुमने उस यहां किसले बुलाय था बेवकूफ हो वाली बाते छोड़ो, तुम्हारी शादी तैय हो चुकी है मैं रोहित से प्यार करती हूँ सुना, सुना, क्या कह रही है देखो, जड़ा सोच समझ कर बात करो किरें, ऐसा नहीं होता परसों की शिक्षा, सारी विध्या अपने सारे आदर्श बुला के रख दिया इसने अगर आपको मेरी शिक्षा, मेरी विध्या पे नाज है तो मेरे फैसले पर भरोसा होना चाहिए देखो, मुझे तो वो चालाक लगता है तुम्हे फसा रहा है तुम अभी ना समझ हो मैं ना समझ नहीं हूमा तो क्या हो तुम, क्या हो मैं एक कलाकार हूँ और वो भी आप हमारी भावनाव को नहीं समझ सकते मैं नहीं समझ सकता कलाकार है वो सलक चाप गवया है एक नंबर का हवारा उससे शादी करने चलिए दो तिनों में आटी धाल के बाख को पता लग जाएगा, फिर रोती हुई आना, लेकिन उस वक्त इस घर के दर्वाजे तुम्हारे लिए बंद होगे. अच्छा हो जो आपने ये सब कुछ खे दिया, अब मुझे फैसला करने में कोई मुश्किल नहीं होगी, मैं रोहित से ही शादी करूँगी. किरन, किरन. किरन, किरन. किरने भॉज साथ माईं किरन दर्वाज दर्वाजी और आउन गटूँए लिए तुम्हे बंके अग्तुम्हें, आज रमिश जी मेरे गाने सुनके इक्तम चक्रा जाएंगे, तुम देखना? मैं भी चले तुम्हारे साथ, मैं दो मेरूने त्यार हो जाओंगी लेकिन आज तो मिस्ट्री आरा न, नल्टी करने के लिए मैं चलता हूं, ओके, बाई थैंक यू लेकिन तुम्हा चार माला कैसे चरबाओगी, वह भी इस हालत में यही तुम्हारी पहली रिकॉर्डिंग है, और मुझे भी तुम्हारे साथ आना था कोई फिल्म की रिकॉर्डिंग थोड़ी है, छोड़े से इस्तियार की रिकॉर्डिंग है फिर मैं कब लोग उस्ते मिलोगी, कब मेरा काम शुरू होगा कुछी मेनो की तो बात है, ऐसा तरही के तुम इकदम कि अईय साथ ढुरू आए झाल अंग है बत वरेदा आए ने का रहे हो कुछ नहीं खाना बना रहे हूं और क्या चाहे पी आगी हागई क्यो नहीं बनी हूई है हां है चार पराज दिनों से तुम नजर नहीं आई तूमाने तब्लिद तो ठीक है न बिल्कुल क्या बात है कुछ परिशान लग रहे हो? नहीं तो मैं विल्कुल ठीक हूँ तुम्हारा रियास केसे चल रहा है? रियास, घर की कामों से फोसति नहीं मिलती, रियास कैसे करूँगी? किया से उलजी रहे हूँगी, तो तुम्हारे गाने का क्या होगा? दिन में थोड़ा सा वक्त अपने गाने के प्रैक्टिस के लिए निकाले। देखो ना, अब ए खाना पकाने के बाद सोने को स्कूल से लाना है। अरे सोनो को मैं ले आती हूँ। हाँ, इसमें क्या है। थैंक्स मेरे नाने का पानी जल्दी तयार कर देना, आज मुझे पाटी में जाना है। कैसी पाटी? और एक और ख़बर सुनो, मैंने अपनी नौकरी छोड़ दी है। नौकरी छोड़ दी? क्यों? बस उस मोटे महरा की काफी गालियां सुच जुका था मैं। और वैसे भी मुझे जिंदगी में आगे बढ़ना है। तुम जानती हो, आज मैं गुलबदन कुमार से मिला। गुलबदन कुमार? प्रिंस रिकॉर्ड कंपनी का मालिक। पता है कितना मुश्किल है उससे मिलना। मैं तो सीधे उसके ऑफिस में खुच गया। उसको दचार गाने सुनाया। मेरी यावाज बहुत पसंद आई उसको। उसने कहा, आज शाम को पार्टी है। तुम जरूर आना। लगता है आज मेरी बात बन जाएगी। ये लो, जरा इस तरीका देना इसपर। रोहित, मैं भी तुम्हार साँ चलूगी। तुम मा क्या करोगी? बोर हो जाओगी तुम। नहीं, मैं बोर नहीं होगी। और सोनू? सोनू को फरीदा सुला देगी। ठीक है तुम भी चलो। लेकिन कुछ अच्छे कपड़े परना, ओके। ये लो, जरा जल्दी स्तिरगा देना। मुबाराथो गुलबदन कुमार जी, जब से आपके रिकॉर्डिंग कमपणी मैदान में आई है, म्यूजिक का सेल ही बढ़ गया है। सब माता जी की दया है। सब मेरे लिए होगा। मैंने एकसर पर अपनी आवाज रिकॉर्ड की है। मैंने अपनी आवाज रिकॉर्ड की है। इसे गुलबदन कुमार को दे दोगी। हाँ, ठीक है। और भाबी जी। चै माता दी। कैसे राकेश जी आप? सर रोईत कुमार सर। सर बहुत झी पारी दी। सर वो आपने मेरे कसेर्ट सुना सर। हाँ हाँ क्या सर। क्या बाद है जी। थांक्यू सर। आये गुलुजी यजी च्छाया में आप। पर गुल पर गुल मार रहा है। पोंटो लो भाईच। गुलू जी छायर ने हैं आप अज कल बच्चे बच्चे की जबान पर किसी का नाम है तो वो है अमर जी और कौशिक जी जादू वो जो सर चड़ कर बोले एक के बाद एक छे सुपरेट फिल्में दी हैं हमने इंडस्ट्री को बोलती बन कर दी है सब जी बिल्कुल बन कर दी पुलू जी ये तो कुछ भी नहीं है आप हमारी आने वाली फिल्म का म्यूजिक सुनिये जैवाज़ू जी कले गाना रेकॉर्ड किया सजीला सुपर हिट सुपर सर कौन सीवन के लिए आपने हां अमर जी और कौशिक जी ये उभरते हुए कलाकार है कायक भी है राहूल कु मैं कुछ गाने भी बना है आइं आप कंपोजर गुलू जी इस देश में कोई भी कंपोजर बन जाता है तुम्हे काम करो, मंडे मुझे फोन कर देना, अगर तुमारी आवाज में कुछ दम है तो लाइव बना दूँगा तुमारी थैंकिर सर, सर मैं मंडे फोन करके आता हूँ और क्या चाहिए जी, जैमाता भी जैमाता ठी, तो मेरा कशत क्यो नहीं दे रहे मैं अब नहीं दे सकता क्यों कि इतनी मुश्किल से तो मेरी आवास सुने के लिए तैयार हो हैं तो क्या अब मैं कैसे कह सकता कि मेरी पत्नी की आवास भी सुनी है उनको लगेगा मैं सारा खांदन उन पर ठूस रहा हूँ तो तुम्हें यह लगता कि मैं अपने आपको दूपर धूस रही हूँ मैंने ऐसा नहीं कहा था तुम्हारा मतलब तो यही था देखो सकत में बहुत थक गया हूँ और मुझे जढ़ा नहीं करना है तो क्या मैं जढ़ा करना चाह रहे हूँ सुनू सो रहा है मैंने तुमसे सर्फ इतना कहा था कि मेरी गाने के कैसर अमर कौशिक को दे दो लेकिन यह बहुत मुश्किल बात थी है न देखो सबसे पहले तो वह कैसे तुमने मुझे नहीं सुनाया पता नहीं तुमने इसमें क्या रेकॉर्ड किया है वह सुनने लाइक है भी या नहीं इतनी मुश्किल से तो वह मुझे सुनने के लिए तयार हूँ अब तुम्हारा कैसे रोने थमाके मैं अपना मौका भी गवा बैटू कल तक तो तुम्हे मेरी आवास बहुत पसंती और आज वो किसी को सुनाने लाइक भी नहीं है देखो मेरा मतलब वो नहीं था गाना गाने के लिए रोज रियाज करना पड़ता है रियाज एक और बहाना आज मैं तुम्हें अच्छी तर समझ गयी रोहित तुम हमेशा अपने लिए सोचतेए और मेरे लिए मेरे लिए सर्फ बहाने देखो चलाओ अमाद प्लीज तुम साफसभ ये क्यो ने कहते कि मुझे गाने के तमीज नहीं है तुम उज्से यह कहना चाहते हो न, बोलो अब यह भी कह दो … कि मुझे संगर्स बनने कि स्पने छोड़ेने चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हो गा रोहित मैं हिमत हारूँगी और तुम तुम मेरे हिमत नहीं तोड़ सकते ही समझे मेरी समझ में नहीं आरा है रे कि रोहित ऐसा क्यों कर रहा है उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, यह बहुत गलत बात है किरन हमारा उंबा कतम हो गया, हम खेलने जाएं हाँ लेकिन जल्दी वापस आजाओ जी अच्छा तुम्हें भी तो अपनी जिंदगी बनाने का हक है तुम रोहिट से साफ साफ बात क्यूं नहीं करती कि अफे नहीं है तुम यहां क्या कर रही? कभ से ढूण रहोम है तुम्हें? मुझे लोह कुछंको था क्या काम था? सुन हुँआ मुए परशान कर रही है मुझे रियोसिल पर जाना है? मेरे कपड़े का है? मेरे नाश्था कौन बनाएगा? मैं आ रही हूँ और मेरी गाने की फाइल का है सुबह से रूढ़ नहीं मिल रही है इसे मैं रियास के लिए नीचे ले आई थी तुम एक काम करो तुम यह दिन भर बैटके रियास करना मैं खाना होटल में खा लोगा और घर काम भी मैं कर लोगा मैंने कम ना कहा रोहित यह क्या है तुमने? I'm sorry mm-y सारे कब्रे कब्रे कदे ढ़े तो यहां पर कित्नी बाहर मना के नहींवा यहीन के नहीं नहीं तुमनी मैंने कि अरे नहीं किया क्या वा किरन क्यों मारें आ यह इसको क्या है इसने मेरे बन नहीं सुनता ही है, सारे, सारे कपने खराब करती मेरे दिन भर काप करते करते था कियू मैं आगर बना दिया है मुझे किरन किरन हम दोनों का एक ही सपना इस एची बात और क्या हो सकता हमार एक ही मंजल है, हम दोनों साथ पहुंचेंगा I'm sorry Soto I'm sorry I'm sorry I love you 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 Come here What are you learning about it? Twoсы येश, बहुत मज़ा आ रहा है, अब यह देखो, एक हाथ, सरकस्! वूु… एक हाथ, और दो अंडे, अब यह देखना, कि मैं एक हाथ से दो अंडे कैसे दुरता हूँ? रेडी? ओ, ओ.. अ यहां इन्डाा को जादे कम दूनेगर, कोई बात ने, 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 यह जगा sim अप ही, बिल्कुल saaf है या फ्राइंक पहन में, ओमलेट, ओमलेट होता है, बस तुम खा कर देखना, इसके बाद में तुम्हें स्कूच होडने वाला हूँ, और फिर आज, आज मेरे पहले फिर्म के गाने की रिकॉर्डिंग है, आज के बाद तुम्हारे डैडी बहुत मुशू सिंगर बनने वाले ह तुम्हारे के टोर चल्ला है, ओ शिट, ओ नौ, चलो कोई बात ही, कोई बात ही, कोई बात ही, ओ ओ, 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 शिट, ओ, ओ, जल्दी, अर जाओ, मुझे लेने कौन आएगा, मैं आओंगा, अब कहां पर ख़़े रहेंगे? मैं इस पेड के निए ठेरूगा, ओके, चलो, अब जाओ, अगर आप नहीं आए तो, जब मैं कह रहा हूँ, मैं आओंगा, तो मैं आओंगा, अगर देर हो गई तो, देर नहीं होगी, मैं टाइम पर आओंगा, लेकिन अगर देर हो गई तो, अगर देर हो गई तो, तो शेह, excuse me, junior school किते मैं खतम होता है, मैं उस बच्चे का डाड़ी हूँ, तो बच्चे, thank you, thank you so much I'm sorry sir, मैं थोड़ा लेट हो गया, ये वक्त है आपके आने का, गाना रिकार्ड हुआ नहीं, और आप स्टार बन गया नहीं sir, मैं जरा ट्राफिक में फस गया था, इसलिए वो, ठीक है, आप अंदर बैटके गाना याद कीजिए, तब तक और केस्टा रेकॉर्ड करते है, बाबुलाल, आजी ने गाने के बोल दीजिए, फिर से, आओ, लाइब बना देते हैं तुम्हारी तुम्हारी में फिट हो जाएगा, ठीक है, ट्राइ करते हैं, वी आ रेड़ी प्रदीप जी, पुतम जी वैसन रिदम सुनाइए, साइलेंस, साइलेंस, तुम्हाभी तक यहीं हो, गया नहीं, आज तुम्हारा होगा नहीं, जी, बेस बढ़ा ही, थोड़ा बेस बढ़ा ही तो फिर कब होगा? देखते हैं, दो तिन दिन के बाद, फोन करते रहे हैं, समझें, ओके अरे बाबा, तीसी मिनट तो लेट आया हूँ, उस पर इतना घुस्सा, आपने का ताब टाइम पर आएंगे, हाँ, लेकिन मुझे बहुत काम था, बिजी था मैं, अगर मुझे कोई उठा के ले जाता तो, लेकिन कोई उठा के ले तो नहीं गया ना, लेकिन अगर कोई और जब कोई sorry कहे तो उसे माफ कर देना चाहिए, sorry के मतलब समझते हैं तुम, सुनील, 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 क्या कर रहा दूम, क्या हुआ, ये गारी है न, बैट्री से चलती है, इसमें हॉन भी है, हेडलाइट भी चलती है, तो, अगर आप हमरे लिए ले ले लेंगे न, तो ह हम आपको माफ कर देंगे, अच्छा, अगर मैं नहीं लूगा तो, मुझे कभी माफ नहीं करोगे, अगर मम्मी होती न, तो ले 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 लिए, जब मम्मी आएंगे न, तब उन से ले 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 न, चलो भी, कमान, कमान, पाव किलो दाल, और कुछ, और चाय का पकेट, लाल दो, एक साबून की बट्टी और एक कोकोनॉट टॉयल, मैं एक चोक्रिट ले लूँ, ये लो, उपर ले जाओ, माफ करना, रोईट जी, मगर मेरे सुनने में कुछ आया है, सच है क्या, मैंने सुनना है कि आपकी पत्नी आपको छोड़कर, नहीं, ना आपका सोचा, देखो ना, ना छोटे बच्चे का, ना अपनी इज़त का खयाल, टाकट दी जा, वैसे वेवार तो मेरे को भी उसका ब मैं यहा सामान खरीदने आता हूँ, आपकी फुजूल बगवा सुनने के लिए नहीं, समझे आप, समझ गया, समझ गया, यह लो तुमारा सामन, यह माल का हो गया 300, पिछले महीने का साड़े 300, टोटल साड़े 600, अभी उधार देने का बंद किया है, कौन साला आपसे उधा प्रकॉर्सिल की शक्ति कामाय, जरू करे मनुर जी, चलिए टेक कराया, ठैक यू शर्मा जी, आपने मेरी दोस्ट को कोरुस में गाने का चांस दिया, जा प्राब्लम, अगर कभी कोई लीड पाठ हुआ तो वो भी आराम से गा लेगी, हाँ झरूर, जरूर, मनुर जी दाड़ी, दाड़ी, यह देखिये, मम्मी की चिथी, दाड़ी, यह देखिये, मम्मी की चिथी, यह लीजे ओ, यह तो तुम्हारे नाम पे, हाँ हाँ मेरे नाम पे, जल्दी पढ़िये, देखिये, मम्मी कब आ रहे है जोर से पढ़िये, हाँ, मेरे प्यारे सुनील तुम सोचते होगे कि अचानक मम्मी कहां चली गई है ना मैं बताती हूँ कभी-कभी डैडी चले जाते हैं और मम्मी को बच्चों को समालना पड़ता है लेकिन कभी-कभी मम्मी चले जाती है और फिर डैडी बच्चों को समालते है है ममी को भी दुनिया में कुछ बनना है सूनील और इसलिए ममी को घर से दूर जाना पड़ा मेंशा तुम्हारी मम्मी रहोंगी और हमेशा तुम्हें प्यार करूंगी अपना ख्यार लखना और वह स्कूल से आने क 나 सुनील सुनील बहुत अच्य वद ना जी, very good और रोहेद, concentrate, concentrate Yes, sir projection चाहिए मुझे, projection Yes, sir तबी भी आवाज में बद गाओ, आवाज खोलो चहरा गुलाबी Excuse me, sir Sir Sir, ये मेरी file है, sir मेरे गानो की file डरो नहीं, हम तुमारी धुने चुराएंगे नहीं, sir मेरे मतलब वो नहीं था I was just a Let's take Let's take Without music, एक rehearsal हो जाए चहरा गुलाबी नजरे शराबी जुलफों की तागा पकवाज आवाज रखे आवाज खाना नहीं खाया है क्या चहरा गुलाबी नजरे शराबी चहरा गुलाबी चहरा गुलाबी गाये यह, sir चहरा गुलाबी चहरा गुलाबी चहरा गुलाबी कट, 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 कट देखिए, आप music director बनने का खौप छोड़ दीजिए आप अपनी गाय की पर concentrate कीजिए इसका band बजाता हूँ, तुम देखो हाँ, composition है चहरा गुलाबी गुलाबी, गुलाबी चहरा गुलाबी चहरा गुलाबी चलिये यह, sir बदबद आप छोड़ दीजिए वन्दना जी, आप प्लीज जरह इनको इनकी पहली लाइन सुना दीजिए चहरा गुलाबी नजरे शराबी जुल्फों की तौबा तौबा ये समा बहुत अच्छे बहुत अच्छे वन्दना जी, बहुत अच्छे हाँ, अब हुआ आपको सूर का अंदाज सर, यही तुम्हें का रहा हूँ, sir अरे तो ठीक से काईए ना ठीक से काईए जी, sir चहरा गुलाबी नजरे शराबी क्या गा रहा है क्या कर रहा है, क्या कर रहा है सार, आप मेरी लाइन पूरी दो नहीं आप बीच में एकाट देते हैं आपको समझ में कैसे आएगा कि मैं क्या का रहा हूँ शड़ाप प्लडी फूल क्या समझते हैं आप अपने आपको अपनी अवकात में रहिये वरना मैं यहां से नहीं आपको इंडस्री से हुट कर दूँगा अरे नाइट क्लब में गाने वाला हमको सिखाएगा अमर कौशिक को सिखाएगा के संगीत क्या होता है जी हाँ क्या कहा आपने जी हाँ मैं आपको संगीत सिखाऊँगा अगर आपे सुनने की हमत है तो यह नहां पगाना चहरा गुलाबी नजरे शराबी जुलफों की तौबा यह नहां पगाना अब यह सुनिए आप लोग मेरे साथ वजाईए चहरा गुलाबी जुलफों की तौबा तौबा यह समा अब क्या करें कैसे जीं ऐ मेरे दिल जाएं तो जाएं तब चहरा गुलाबी क्या कर रहो सुनील चलो चुप्चाप खाना काओ उटाओ चुप्चा चलो ची यह क्या बक्वास है बहुंगं की भाजी है चलो खाओ मुझे बहुगं की भाजी अच्छी है? बिलकुल अच्छी लगती है फरेशह ची न है तुमने पहले भी खाई लगती है यह क्या काला काना है प्याज है और कुछ नहीं चलो प्याज मेरे पेटमें डऱत होताय बिलकोल दरद नहीं होता है, ब्रेट तोड़ो, चलो नेवाला बना। यह गंदा है। खाने को गंदा नहीं कहते है। है सुनील, प्लेट में मत दुगो, बत्तमीज है। चलो खाओ भी, प्यास निकाल दिया मैंने, कमान। डाड़ी, आप जो चॉकलेट आइस्क्रीम लाए ना वो जो फ्रिज में रखी ही है। हाँ मैं जानता हूँ, मैं आइस्क्रीम लाया हूँ और वो फ्रिज में रखी है। लेकिन व आपको बिलकुल नहीं मिलेगी। पहलो तुम अपना खाना खतम करो, डाल खतम करो, रह। सुनील, सुनील कहां जा रहे हो सुनील, देखो फ्रिज मत खुलना। सुनील देखो आइस्क्रीम अंदर से मत निकालना। अरे, सुनते नहीं हो। सुनील मुझे बहुत गुसार है मैं तुमसे कह रहा हूँ सुनील अगर वो आइस क्रीम तुमने निकाली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सुनील अगर वो आइस क्रीम तुमने खाई तो बहुत बुरा होगा सुनील, अगर वो आइस्क्रीम तुमने खाई, तो बहुत बुरा होगा, तुम समझर में क्या कह रहा हूँ? सुनील, that's it! मामी! उटा, उटा, छोड़ो गुरसी! मामी! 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 मुझे मामी की बात जाना है! बहुत अगी बत्तमीजी, अमने खाना में ना है सिमने कुछ, सोजा आसी भूके! I hate you, मैंसे कभी बात जाना हूँ का! I don't care, मैं भी तुमसे कभी बात नहीं करूँगा! Nonsense! मैंसे कभी बात जाना है सोगें राड़ी हाँ सोनू I'm sorry I'm also sorry क्या आप भी मुझे छोड़के चले जाएंगे? नहीं सोनू, कभी नहीं लेकिन मामी तो मुझे छोड़के चली गए मैं बुरा लड़का था ना, इसी लिए क्या तुम ऐसा लगता है? नहीं सोनू ममी तुमसे बहुत प्यार करती है वो तुमारे वज़े से नहीं गई ममी इसलिए गई क्योंके मैं उनको समझ नहीं पाया मैं चाता था कि वो वही करें जो और मममी करती है घर के देखभाल, घर से मालना लेकिन वो कुछ और करना चाहती थी उन्होंना मुझे बहुत समझाने की कोशिश भी की लेकिन मैं मसरूफ था अपने आप में अपनी सिंदगी में और पता है फिर भी वह यहां इतने दिन तक क्यों नुकी क्योंकि वो तुमसे प्यार करती थी सोनो वो तुमारे मज़े से नहीं गई वो मेरे मज़े से गई चलो अब सोजाओ कल से हम दोनों एक नहीं जुन्दीगी शुरू करेंगे मैं और तो ओके तड़ी हाँ अलव यू अलव यू अलव यू अलव यू अलव यू अलव अकेले हम अकेले तुम जो हम तुम संग है तो पिर क्या हम तु मेरा दिल तु मेरी जान तु मासून तु शैतान तु मेरा दिल तु मेरी जान तु मासून तु शैतान तु मेरी जान तु मेरी जान यू तो है तू नन्हा सा है मगर गुरु सबका और इसी शरारत से दिल जी गर मैं हूँ सबका कहने को है यू तो हजार कोई मगर तुझसा कहा अकेले हम अकेले तुम जो हम तुम संग है तो पिर क्या गम तू मेरा दिल तू मेरी जां तू मासूं तू शैतां तू लाव मी देडी मान लो कल जो ये सारी दुनिया साथ मेरा नहीं देगी कौन है फिर मेरी मन्जिल का हम सफर नहूं डाडी आज लगे कितना हसी अपना जहां अपना समा अकेले हम अकेले तुम जो हम तुम संग है तो पिर क्या गम तू मेरा दिल तू मेरी जां तू मासूं तू शैतां तू मेरा दिल तू मेरी जां तू मासूं तू शैतां बादू लाव मी डाडी बादू लाव मी डाडी जाले दाडी ने ने मैं थक्यों तुम खेलो तू ही तुम बिल्कुल बदल गए हूँ खाश किरन तुम ऐसा देख सकती किरन की बात बंत करो ठीक है लेकिन सच बताओ तुम्हें उसके आद नहीं आती बिल्कुल नहीं दाडी ये देखिए ये ऐसा मत करो सुनील ये पफू मेरी मारी है रुको पफू मेरी मारी है रुको फरीदा ये बताओ तुम्हें अपने शौर के याद नहीं आती उनकी तो बात ही कुछ और थी वह साब तो इश्क विश्क करने लगे थे अच्छा ये से मुझे नहीं वालूम था किससे थी कोई लैला उनकी ओफिस में और मजनु साब तो उससे घर भी लाना चाहते थे क्या बात कर रहे है दाड़ी ये देखिए मैं खड़ा खड़ा नहीं चाहूंगा नहीं सोनु क्या कर रहे हो तुम चलो नीचे उद्रो और फिर क्या हुआ बस मैंने उनसे कह दिया कि आपको जो करना है कीजिए लेकिन ये घर मेरा और मेरे बच्चों का है दाड़ी यहा हो गया इसको थे लेजाओ चल्दी पॉट पीज पीज रेखिए अचलो पॉट नहीं होगा कर दोखि कि उना innCRपन कि घाधर्ण ह३ाप। कि प्योसान कि तेने कि प्योव. साट शbnत. इस्किवत को किई रबश्यों कई देँआ हैंगी Elektri podef फेशिँ मैं विंद वा किदो कि कि अंग। सक Candace चोड़ो कल की बाते, कल की बात पुरानी, नए रंग में ले कर आई, ताजी सुगन सुगानी चीस गुड, चीस रियली गुड, थैंक यू स्कूज मी मेडम, नमस्ते, मेरा नम रविंदर कपूर है, मैं आर्थी फिल्म में चीफ एस्टें डिरेक्टर हूँ अच्छा, क्या है कि मैं यहां sound transfer करने आया था, all of a sudden मैंने आपकी सहीली को देखा, she is very good, हमारी डिरेक्टर साब एक important scene pictures करने जा रहे है, उसमें smart लड़कियों की ज़रुवत थी, I mean heroine की सहलिया है, you mean extras? नहीं, extra नहीं, it's a small character, आप जानती ही कपूर साब को, कपूर साब is very particular about the characters, you mean परेश कपूर? जी हाँ, वही परेश कपूर, पिछले साल आपने उनकी film देखी होगी, आदा सच, आदा जू जी, कितने दिन का काम होगा, जी काम तो एक ही दिन का है, मगर वो, पैसे कितने मिलेंगे, अब पैसे 2000 और 100 रपय कन्वेंस भी दिला दूगा, फ्लीज, ठीक है, मैं उससे बात करके देख़ूँ, हाँ जी, कोशिच कीजिए, मैं यहां बैटाओं, हाँ, कोशिच कीजिए, मैंने संजु को छोड़ दिया, कहता है मैं खुदगर्ज हूँ, उसको भुकार था, और मैं पिक्चर के देखने चले गए, अब सारी शाम उसके पास बैट कर, मैं बोर तो नहीं हो सकती थी न, मैंने कुछ गलत किया, बोलो अंजली, मैंने कुछ गलत किया, करेट, तुम्हारी लाइन थे, क्या आपको अपने डैलोग याद नहीं है, यह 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 बोल पाएगी, सर यह ज़रूर बोल लेगी, सर आपको सिंपल और इनोसेंट चाहिए थी न, यह ज़रूर बोल लेगी डैलोग सर, मैंने कहा था न, मुझे अक्टिंग बिल्कुल नही नाइंटिंग थी टेक फोर, आक्शन, बोलो अंजली, मैंने क्या गलत किया, नहीं दीपा, तुमने यह ठीक नहीं किया, याद है, जब तुम बिमार थी, उसे न खाने का होश था न पीने का, पागलो की तर उसे तुम्हारी वेकभाल की, और तुम, एक शाम यह उसका साथ नहीं दे सकती, उसे तुम बोरोना कहती हो, सच तो यह है दीपा, कि तुमने संजु को कभी समझा ही नहीं, वो तुमसे बहुत प्यार करता है, बहुत, ओमाई गॉड, इस तुमच, यह कुछ भी वखे जा रही है, यह कुछ भी बखे जा रही है, हैव और मैड, कुछ यह मेरे फ्रेंड ने मुझे कहा तो मैंने, दरसल मैं एक सिंगर बनना चाहती हूँ, अच्छा, तो फिर कागे बताओ, जी, येस, सिंग सम्थिंग तेरे बिना सिंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं सर, आप मेरे गाने तो सुन लीजिए सर, एक बार हमने आपकी मदद की ही न, अमर कौशिक जी से मिलवाया, वहां तो आपने हमारी नागी कटवा दी, सर वो मिरसा बत्तमीजी कर रहे थे और वो मुझ से, लो, अमर कौशिक जी बत्तमीजी करेंगे, गुलबदन जी, आपक कंपनी वाले हैं, रेकॉर्ड चापते हैं, कसेट चापते हैं, कोई फिल्म प्रोड्यूसर तो है नहीं, जाए माथ आजी मैं एक मिन्त मै थैसा हां जी धरूरूरू, रोजी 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 एक मिन्त Real मैं आपकी ढिर विखवा सकता हैं, व क्या है अमर कॉशिक जी को नए नए धुनों कि द हका परती है, मैं आपको एक ढुन पर दोहजार रूपए दिलवा सकता ह ready यह रहा मेरा काड़ी यानि धुने मेरी और नाम उनका अरे आपको नाम से क्या करना है नो थैंक यू आप चाहते हैं मैं फिर आपको नोकरी दूँ और आप मुझे फिर छोड़ के चले जाए रायंद ऐसा नहीं होगा मैं माफी चाता हूँ मुझे एक मौक और दीजे कभी अलविता ना कहना कभी अलविता ना कहना रूते हस्ते पस यू ही तुम खुन खुनाते रहना प्यार के सबने मौरण चोड़ी ये किरन जी है ना हाँ हाँ वही है रोईट कुमार का बीवी फिलम में रोईट बन गई गाना वाना तो पहले से ही गाती थी अब पब्लिक के लिए नाचना भी शुरू कर दिया ये रखे ये दखे ममी की पिच्चा पता है ये पोस्टन आज ही लगाया है दादी मुझे ममी की पिच्चा देखनी है आप मुझे लेकर जाएंगे ना बोली ना दाडी आप मुझे लेकर जाएंगे ना दाडी दाडी बोली ना है जब अजित कर्दा जाकाशीन है है ंभा है जब जढ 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 की जढ कर जब जढ जढ है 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 अब ममे की पिच्चे कैसे देखेंगे? हाउस फूल है, चलो कर चुला मुझे इधर इलाना है… मुझे इधर ही आदना है, मुझे इतर की फिल्म देखना है मुझे ममे की फिल्म देखना है चलि जल्ली आईये हाव take you generous thanks star thanks तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी कर सकता है। आस्मान से तारे तोड कर ला सकता हूँ। चान सूरज को जमीन पर उतार सकता हूं। अरे पिरी चहरे पे मुझी त्योड नजे आता हूं। तेरी बातों में भी एकरार नजल आता है तूम तुबारा सड़ावा बेटा वाबस अबर के ले जाओ आउ साथ साथ में ये इंडिया का टेश्टी केक भी की की के थाओे दूम जाओे होग नही पुआ है परेश कभूर के साथ दोबारा काम करना पसंद करेंगे? किरन जी आपके आगे के फ्लैंस क्या है? आप किस तरह की फिल्म में करना चाहिए इसके बारा मेरे सोचा है मिस्स किरन तुना आपका पूरा मिस्स किरन कुमार है आपकी शादी हो चुकी है और आपका एक बेटा भी है जी आपके की बेटा सवाल मत कीजिये बस बहुत हो गया चलिया चलो किरन चलो पांपी पांपी पाम्मी स्ट्राइबर, कारी रोच्पर राइबर्टो चला ना दाड़ी क्या मम्मी मुझे भूल गई है नहीं सुनू तो फिर हो रोकी क्यों नहीं उन्हेनों में से बात क्यों नहीं की क्या हम उनसे जाकर मिल सकते हैं नहीं क्यों नहीं वो सितारा देख रहा हूं जिल मिल चमकता और बहुत दूर हूं मम्मी अब उस तारे की तरह है जिसे सब देख सकते हैं चाह सकते हैं लेकिन पास कोई पहुंच नहीं सकता हूं चलो घर चलते हैं फिर ना मेरी मम्मी जंगल में जाती है उधर ना उनको इतना मोटा आदमी मिलता है फिर ना मेरी मम्मी उसको बात मारती है बात मारती है चलो सुनी इल उपर जाओ दाटी प्लीज एक मिनिट पर एक hero आता है और मेरे ममी के साथ गाना गाता है मेरी ममी पता है बहुत खुबसूरत है तेरे ममी से भी ज्यादा वह खुबसूरत तो है लेकिन उससे ज्यादा जिर्दी है तू उसके पास ज्यादा तूले उसको मना उसको लेया हुमई, नाए नाए अब ही जाऊँगा तो ऐसे लगेगा बहुत बड़ी स्टार बन गी तो मैं छोड यार वसे भी वो मुझे छोड़के गई थी मैं उसे छोड़के नहीं किया था उसे आने तो वो आएगी यार तू भी बहुत जिद्धी है बहुत जिद्धी है तू ए थमज़ा फिनिश मुल्चन क्या है दो थमजद देना यार बंद हो गया बंद कर था वह थो खोल देना यार तो रात पर तेरी दुकान खुला रखूं क्या वह पिने का शोगए तो वूनकड पे दुकाने उधर से ले के आ तो तू जाके ले आ न तेरे बापका नो करूंँ पतवार मेरे परेशाशाब VOICE साला, अनपड़ गवार क्या बुला अनपड़ कुवार वुला तुो मेरे को हाहं मैं अनपड़ हूं गवार हूं लेकिन मैं यह जानता हूं में कौन हुं तेरे जैसा नही है, जो गटिया सी ओटल में गाना गाता है तो अपने आपको किशोर कुबार समझता है, उच्छे अन पड़ बोलता है, अपने बेटे के सामने बेट के दारू पीता है, अरे अपनी बीबी को तो संभाल नहीं पाया, उपर से मेरे पेशाण पड़ी करता है तो क्या बोला मेरी वीवे के आदर है, का बोला तो? आला चोड़े आने, मुझत बड़ा लों में ठोल में रगो एँ, हद्री लगना, ये अतरी लगना, पेच्छे करे, तहरा отличे लेको शोड़ में रगो, मेरी तरा देखाता पूरे को नई! जाजा घर जा तुम भी गमाल आदमी है, कैसे लोगों से मुह लगता है, पागल कहीं का, चल ट्रिंग कर सें, अरे नहीं यार, मुड़ाफ हो गया मेरा, सुनी चलो गर चलो गुट नाइट कमान, कमान, क्या हो गया तुमको, कमान, Yankee Doodle went to town, मैं तो गिर गया, चलो थोड़ी तरी तरी बेटते है, डादी, आप रम क्यों पीते हैं, तुम्हें क्या मालूम रम क्या होता है, मुझे साब पता है, रम याने शराब, एक दिन एक आदमी शराब पिक के हमारे स्कूल के गेट के उपर आया था, सारे बच्चे उसको छेड़े थे, उसका मजाक उड़ा रहते, और उसको पर पत्थर भी मार रहते, मैंने चाहता कि आपका कोई मजाक उड़ाए, तुम मुझे इतना प्यार करते हो, मैं भी तुम्हें भाग प्यार करता हूँ, दुनिया में सबसे ज्यादा, तो अगर आप हमें प्यार करते हूँ, तो आप शराब पीना बन कर दीजे, ओके, आज से मैं शराब नहीं प्यूँगा, ओके, हेई, कमान, स्माइल, स्माइल, दाड़ी, लव यू, दाड़ी, वो देविन है, मोटर हमारी क्लास में, सबको बुली करता है, तो कलना उसने प्रकाष का लंच बॉक्स ले लिया, तो मैंने सीट आजा की टीचर से कंप्लें किया, अरे टीचर को क्या कंप्लें कर रहे हो, पेट में दो गुसे मारो ठीक हो जाएगा, क्या करोगे, पेट में दो गुसे मारूंगा, कमान अगिव डाड़ी यह बेखागा, जाओ, मैं तुम्हें लेने आओंगा, ओके, रोहित, मैं यहां से गुजर रही थी तो, तुम दोनों को देखा, सोनू काफी खुश निज़र आ रहा है, देरसल कई बर मैंने सोचा कि मैं तुम्हें फोन कर लूँ, लेकिन फिर सोचा, शायद खुदा के मिलों तु ठीक रहेगा, कैसे हो? हाँ, ठीक हो, कोई खास परिशानी नहीं, और तुम कैसे हो? लूब यू लूरूरूरूरू, लूरूरू लूरूरू… आपको मम्मी की आदारी है दिल कहता है चल उन से मिल उठते है कदम रुख जाते है दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते है दिल कहता है चल उन से मिल उठते हैं कदम रुख जाते है दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते है कभी समझाते है हम जब से है जुदा ए मेरे हम नशीर यूँ देखो तो मेरे दामन में क्या नहीं दौलत का चांद है शहरत की चांदनी मगर तुम्हें खोके लगे है मुझे ऐसा कि तुम नहीं तो कुछ भी नहीं तुम क्या जानों अब हम कितना दिल ही दिल में पचताते हैं दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं क्या है दिल थर दामन में लगे है दिल का चांद है दो कितना इब खूलत का वो दिन थे क्या हसी दोनों थे साथ में और वाहें आपकी थी मेरे हाथ में तुम ही तुम थे सनम मेरे दिन रात में पर इतनी बुलंदी पे तुम हो मेरी जाँ आये न दामन अब हाथ में पाना तुमको मुमकिन ही नहीं सोचे भी तो हम खबराते हैं दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं दिल कहता है चल उन से मिल उठते हैं अडम रुक जाते हैं करें कनया जी कनया जी कनया जी कनया जी यह देखिए क्या हुआ पढ़िए इसमें किसका नाम लिखा है फिल्म ड्रेटर पवन मलोतरा वही ना जिसने चाहत फिल्म बगाई थी अरे उसने अपनी नई फिल्म के लिए मुझे ड्रेटर साइन किया है मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था अरे उसने मेरे कंदे पर हाथ रखके कहा कि तुझे सा घुनी आदमी कहा था अब तक मुझे मेला कैसे नहीं अरे उसने मेरे गाने बहुत पसंद आ है अल्लाग ख्लाग शुकर है बहुत-बहुत मुबारक गुरोई यह मुल्चंद यह देख कुछ समझा आज मैं भी चाह प्यूंगा ओ सुनील सुनील तो दाडी आप सबसे बड़ी म्यूजिक डिरेक्टर बनेंगे वो तो हम बनेंगे और सबसे पहले तुम जानते हम क्या करेंगे क्या तुमारी बर्ड़े आरी ना उसके लिए हम एक सप्राइज गिफ लाने वाले हैं सच्छी? वो हम कैसे बताएं इससप्राइज मुझे मालूम है वो ही ना जो मैंने आपको उस दिन दिखाई थी वेल वो पीने रंग की है बटी आलिकारी यह लव यू मैं बबलीबू लव यू एक्स्क्यूज मी रोहित कुमार जी कहां रहते है मैं रोहित कुमार हूँ किरन मेम साब ने बेजाया मम्मी की गाड़ी ए पपू मुन्नी जल्दी आओ यह देखो मेरे मम्मी की गाड़ी क्या लिखा है क्या लिखा है किरन का खत है वो सोनू की सालगेरा वो अपने घर में मनाना चाहती है और हमें वहां बलाया तुम जाओगे ना तुम्हे जाना चाहिए मिम साब से कह दीजे हम लोग आएंगे लेकिन गाड़ी पेशने की जरूत है वाव देखो सुनो शैतानी मत करना पर सबसे तमीज से बात करना समझे? तुम सुननो मैं क्या बोल रहा है आहां, ओके और कोई कुछ खाने के लिए दे तो एकदम से हा मत बोल देना पहले ना बोलना और बाद में थैंकी बोलना किरन, सोनू आया सोनू मामी सोनू हलो किरन हम लोग को आने में देर तो नहीं हो गई नहीं कोई बात नहीं असा में मुझे लग रहा था चाहिए तुम लोग नहीं आओगे नहीं ऐसे किसा माडम थांक्यू किरन केक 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 के के कॉ की की का की कॉ मेरा के परिचह नहीं करांए मेरी पत्वी लाज बनती और यह मिसस तोला राए नमस्ते आह यह चीटिंग, यह चीटिंग, नू, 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 नू सुरी मैंने थोड़ी दर किल तुमें अकला छोड़ दिया सिर्फ थोड़ी दर किलिया ना? बच्चों के साथ मैं भी बच्चा बन जाती है वो तो तुम हमेशा से थी ने वो, कभी नहीं सोनो, अभी भी चीटिंग कर दा है बिल्कुल तुम्हारी तरह बहुत खूबसरा लग रही है ओ, रेली, थैंक यू किरन बेटी, जरा इधर तो आओ स्क्यूज मी, मैं भी आई किरन, तुम यहां और लोगों से भी मिलोगी और भी में मानाय हुए यह उसके साथ बेहुदा तमाशा देखने के लिए सबको बुलाया है पिता जी, अगर आप इस तरह की बाते करेंगे तो मैं पार्टी छोड़के चली जाओंगे देखो, तुम्हें अपने स्टेटर्स के बारे में सोचना चाहिए तुम एक स्टार हो, यहां रिपोर्टर्स आये हुए है रिपोर्टर्स के बुलाया किसने है मैं तो सर्फ सोने का बर्दे मनाना चाहते थी आप लोग ने फिलमे तमाशा बना दिया देखो, तुम मुझे मत सिखाओ, मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है तुम बस इस वक उससे दूर हो, और भी में माना एक है अरी राम बैल जी, मुबारक हो, मुबारक हो आपको भी मुबारक हो जी थैंक यू क्या बात है, कोई प्राबलों? नहीं कुछ नहीं शायद मेरा याना उनको पसंद नहीं आया मुझे सिर्फ सोनो को बेशना चाहिए था लेकिन क्यों, मैं चाहते थे कि तुम यहां हो मैं चाहते थे कि सोनो को सालगर हम सब साथ मिलके मनाए कितने प्यार और मैनत से मेले सार नसाम किया Are you like a pig? सारा मूट खराब कर दिया मेरा It's okay ममी! ममी, ममी, मुझाया मुझाया! अरे, ममी, ममी, मुझाया! Sonu, Sonu! देखो तुमसे गादा मस्तिनी करने के लिए, Sonu! अरे, मम्मों तुमसे थोड़ी, मैं आप हो जाऊँगा! अच्छा हुआ, अब थोड़ी देर ममी के पास बैट हो मेरा पच्छा अरे ये क्या हुआ अरे ममी मैं स्लाइट पे खेल ला था और मैं वहां से गिर गया पता है बहुत खुनाया बहुत इसमें टाके भी लगे? हाँ, आठ टाके लगे हैं लेकिन ही हुआ कैसे? दरहसल गलती मेरी थी, मैंने ध्यान नहीं दिया और ये भी मेरी, बात नहीं सुनना था भगवान का शुकर है उसकी आँख बजगी वरना मैं आपने आपको कभी माफ नहीं कर पाता और ममा मैं रोया भी नहीं अच्छा, you are brave boy ममा चलिए न मुझे आपका गार देखना है चलो, तुम भी याओ? नहीं, तुम लोग जाओ अच्छा टैंक्यो, फिर मिलते हैं अच्छा जी नमस्तर जी नमस्कार तो, खाना वाना का, केक वेक सब जी शुक्रिया बस जी नहीं, अभी मैं और खाऊंगा तो, बंगला देखा? जी हाँ, बहुत बड़ा है यहाँ से लेक उस बीच तक है पूरा पीछे स्वेमिंग पूल भी है अच्छा दस लाग खर्चा आया क्या बात, क्या बात तो, जाना वाजानाव ऐसे ही चल रहा होटल में जी दरसल जेह बात आ दी, जेह बात अच्छे नुच्टे नुच्टे नुच्ट मूपारुत बेटे का जनम दिन मुबारक हो भाई हम आपसे बहुत नाराज है बहुत नाराज हैं जी हम इन से भाई सुनिये ये भी कोई बात हुई इतनी बड़ी फिल्म साइन की और हमें बताया थक नहीं अजी आपके चर्चे तो सारी फिल्म इंडस्ट्री में हैं बहुत हमाकेदार गाने बनाये आपने की बस अमर कउशिक की छुट्थी कर दी माना के आप बहुत बड़े आत्मी हो गए है इस नाची इसको भी कभी कभी याद कर लिया कीजिए कोई बात नहीं जी लेकिन एक बात का खयाल रखिएगा बमाता जी का बाइट कि बड़ी क्रिपा है आरे ना आपकी फैमिली में हीरोईटी मुजिक center भी है पैसे है चीं मैं तो कहता हूं आप लोग principal producer बन जाएगे चैसे मैं तोड़ा आ अभी आया है होर जी कितनी film है आपने जी बस अभी वो एक ही फंसाइन की है और मिल जाएंगी जी और मिल जाएंगी लेकिन एक बात का ख्यार रखेगा जी सोच समझ के साहिम कीजेगा जी अब बताएए क्या पिएंगे आप विस्की या रम नहीं शराब तो मैंने बंद कर दी वा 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 माताजी की कृपा है भाई कोके को ले दे ना कोल रिंग पिएंगे क्या बात है जी है आज कल तो आप हमारी तरफ देखते ही नहीं है जी नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है जी बलके हम तो आभी की बाते कर रहे थे जी चर्ता सितार है उनके साथ रोहित कुमार सिंगर एंड कंपोजर टू इन व मुबारा को आपको भी फिल्म मिल गई यह एक बास समझ में नहीं आती यह फिल्म इनको मिल कैसे गई हाई शायद इसलिए क्यूंकि आज भी इस इंडस्ट्री में ऐसे लोग हैं जो इनसान के काम को देखते हैं उसके नाम को नहीं मैं यह मानता हूँ के हर कामियाब आदमी के पीछे एक आउरत का हाथ हो यहाँ बात कुछ अलग है यहाँ एक आदमी के पीछे कामियाब आउरत क ऐसे सब गाने सुनकर पावन मोलत ने तुमको यह विल्म डिये यह हमारी की अर्न बीवी की वजे से ये फिल्म मिली है तुम्हें यकीन नहीं आता अरे सब जानते हैं, आईए तो लाराम जी, आईए आईए आप इदर आईए, बताइए इने ये फिल्म मिली कैसे, अमर जी छोड़िये ना आप, आप, बताइए इने, देखिए इन्होंने बहुत ये अच्छे गाने बनाए है, भार में गये गाने, इस फिल्म के लिए आपन होता है, होता है, करना पड़ता है, इंडस्टी में सब चलता है, खुबशुरत भीवी हो, तो उसका भीस तेवाल करते हैं लोग, और जैरे, कोई मारते है, कोई निकालते हैं, क्या है तुम लोग? ने, सची, पहले तो उनको कुछ भी बनाना नहीं आता था, अंडा भी बनाना नहीं आता था, अच्छा और आप? अब तो थोड़ा-थोड़ा सेख गये है, आलु की भाजी बना लेते है, आलु की? हाँ, लेकि कभी-कभी हल्दी साजा हो जाती है, तो चलता है, अरे, रोह है। नीचे मेरा इंतजार करना.. क्या तुमने पवद मुलोता से मेरे बारे में बात की थी? के अमर कौशिक को हटा के मुझे मी श्वेले एक्टर ले। ये तो मुझसे क्यों बुच रहे हूँ। तुमने बात की थी या नहीं? मैरी बात का जवाब दो करन! क्यों कि मैं तुम्हारी मदद कना चाहती थी नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी मदद की दुरत नहीं है तुम क्या समझती हो तुम्हारी सफारिश के बगर मैं कुछ बन नहीं पाऊंगा यह बात नहीं है यह तुम यह साबद कना चाहती हो कि आज तुम इतनी बड़ी स्टार कि तुम दूसरों की तक्दिर बना सकती हो? मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा, रोहित. मैंने ये इसलिए किया, क्योंकि मैं जानती हो, तुम उनसे अच्छा मिज़िदे सकते हो. यही बात मैं दुनिया को अकेले साबित करना चारा था. लेकिन तुमने सब बिकाड़ दिया. अब सारी फिल्मटस यही कहेगी, कि साल अपनी बीवी के सारे कामयाब हुआ है. मेरी कामयाबी कभी मेरी नहीं मानी जाएगी. अब मैं ये फिल्म नहीं का सकता. रोहित तुम पावन मरोदा से कह देना, कि मैं ये फिल्म हरकेज नहीं करूँगा. पागल मत बनो, रोहित. पावन ची को तुम्हारा काम अच्छा लगा. इसलिए उन्हें नहीं साइन किया है. मैंने उनके साथ कोई सबर्दसी नहीं की. और अगर दोचे लोग बगवास कह भी दे, तो फर्क क्या पड़ता है? मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, अगर मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगी, तो और कौन करेगा? अच्छा, जब चाहा छोड़ दिया, जब चाहा मदद करने आ गए, तुम मेरी मदद नहीं करना चाहती हो. तुम दुनिया को ये दिखाना चाहती हो, कि तुम कितनी महान हो और मैं तुमारे सामने कुछबी नहीं. मुझ से अलग रहाकर भी तुम्हें मेरे बारे में कितनी फिकर है, तुम्हे हमेशा मुझे बुरा सामःत करने की कोशिश की है, हमेशे मुझे गला समझा है मुझे तुम्हे समझने की जरुरत ही क्या है ना मैं तुम्हे समझना चाहता हूँ और ना मैं तुम्हे कभी मिलना चाहता हूँ और आज के बाद तुम भी मुझे मिलने की कोशिन मत करना रहे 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 किरा किरान भाहिरन! भुश्च मेहाँ! वाओ डाड़ी यह दिखे रिमोट कांट्रोल कार डाड़ी हम लुग मम्मी के घर पर क्यों नहीं जाके रह सकते हैं क्यों तुम्हें यह गर पसंद नहीं? नहीं अच्छा है मगर मगर क्या? मगर उनका घर इतना बड़ा है इतना अच्छा है उनके पास तो तीन तीन टीवी हैं और हमारे पास तो एक भी नहीं तो कल पार्टी में ममी ने तुमसे क्या कहा? कहा कि उ मुझे बहुत प्यार करती है और तुमने? मैंने कहा कि उदन्या की सबसे अच्छी ममी है तो अब तुम ममी के साथ रहना चाहते हो हा? क्या कह रहूं मैं तुमसे? आपको पता है वो जो बैट्ट्री आली गाड़ी है न वो ममी मेरी ले लेने वाली है वो गाड़ी तुमने उनसे मांगी? नहीं मैंने तो सिब का के मुझे वो गाड़ी बहुत अच्छी लगती है तुमने का अच्छा मैं तुम्हारी ले खाहिद लूगी लेकिन तुन्ने उनसे क्यों मांगी? वो तो मैं लेने वाला था तुम्हारे लिए आपने तो अब दक ली भी नहीं लेकिन मैं लाने वाला था तुम्हारी बर्ड़े के लिए मेरी बार्दे तो चली भी गई हाँ हाँ मुझे मालूम है ठीक है वो गाड़ी में आजल आने वालो Promise? हाँ promise, समझे तुम आजल आने वालो में तुमारे लिए ये मेरी गाड़ी आने वाली है ये मेरी गाड़ी आने वाली है मेरी गाड़ी आने वाली है पाई साब, ये गाड़ी कितने किये? पाँच हजार रुपिया. पाँच हजार? ये तो बहुत ज़्यादा है ये गाड़ी के लिए? एक एदामें पाँच हजार रुपिया, लेना हो तो लो. पाँच हजार रुपे एडवांस? सर मुझे ज़रूत है. यानि एक नहीं, दो नहीं, पूरे पाँच हजार की आपको ज़रूत है? सुढ़ें, गॉट्मिन साब. सर, आप हरमेने हजार रुपे काट सकते है. पाँच महीनों में एडवांस पूरा हो जाएगा. यानि क्या पाँच महीने यहां ठहरेंगे? लगता है आपको किसी घटिया फिल्म में गाने का मौका मिल गया है और आप फिर खिसकना चाहते है. नहीं सर, ऐसा बिलकुल नहीं है. वो उस अपने तो में कपके भूल चुका हूँ. अब मेरी जिंदगी का एक ही मकसद है. मेरा छे साल का बेटा, कल उसकी सालगरा थी, और मैंने उसे एक तोफ़ा देने का वादा किया था. तोफ़ा? पांच हजार का? सुना मिस्टर गाटविन, मैंने अपने बेटे को अठनी का तोफ़ा नहीं दिया, और ये साब पांच हजार का तोफ़ा दे रहा है. मिस्टर रोहित कुमार, आपने कहानी बहुत खुबसूरत बनाई है, लेकिन मैं उसमें आने वाला नहीं हूँ. सर अब मेरी बात तो… मेरा वख्थ जायर मत कीजे, चलिए अपना काम कीजे. अरे आप काम कीजे, कोई तमाशा थोड़ी हो रहा है. तो आप नहीं देंगे? बिलकुल नहीं. अरे अरे यह का करहो, मैं पुलिस को बिलाओंगा, अरे गाड़ी रुको ना भाई, यह का बत्था भीजी है, वेटर, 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 देखो नहीं है. मेरे आकाल में लिख देना. अरे देखो, भाग रहा है. अरे भी अरे फटोक ट। हाई परसेचितो! परसेचितो! परिदा चाची आपको पता याज जाड़ी मेरे लिए बैच्चराली गारी लाने वाले है अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है अच्छा बहुत देर हो चुकी है खाना खालो नहीं मैं अब भी नहीं खाऊँगा जब दाड़ी आएंगे मैं तभी खाऊँगा वो पता नहीं कब आएंगे मुझे पप्पो और मुनीका होमवक्त खराने है चलो जल्दी खालो नहीं मैं अभी नहीं खाऊँगा अच्छ, मैं यहां रख के जा रही हूँ, जब भूख लगेगी तब खा लेना, छीक है? दाड़ी, अब वापस कब आए? मुझे था पता ही नहीं चला दाड़ी, दाड़ी का है? तुमने अपना खाना के नहीं खाया भी तक? मैं तो आपके लिए वेट कर रहा था तुम एतनी दीर तक जागना नहीं चाहिए, मुझे बिलकुल पसंद नहीं है लेकिन दाड़ी, मैं तो आपके लिए वेट कर रहा था कि जब आपाएं तो हम दोनों साथ में खाना खाएंगे मैं आपके लिए मैं सॉरी सॉम मैं सॉरी क्या हो दड़ी? मैं हार गया बेटा हार गया मैं मत रोए प्लीज मत रोए दाड़ी मत रोए मेरे बेटे ने मुझसे एक चीज मांगी और वो भी मैं दे नहीं पाया यह मेरी सिंदगी की सबसे बड़ी हार है वो गाड़ी मुझे नहीं चाहिए दाड़ी सच में मुझे गाड़ी नहीं चाहिए नहीं सोनू, नहीं यह दखो सोनू, मेरे पस थोड़े पैसे हैं लेकिन मैं और पैसे लाओंगा लेकिन वह गाड़ी मैं तुमाने लाओंगा सोनू नहीं यह दो यह doesn't it , लेकिन मपर आपणी लिए मैं तुमाड़ी लाओंगा सोनू सोनू, nursing मपरली लाओंगा सोनू सोनू, मैं सोनू... इलाओंगा सोनू, नहीं भी लाओंगा सोनॉ सोनू, नहीं... इस्क्यूज में, मिस्टर पवन मलोतरा ने मुझे दर बुलाए, आये सर रोहित मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें यहां बुलाया, पावजी का नाम लेकर, वरना तुम नहीं यहां थे, मुझे तुम से ज़रुरी बात करनी है, अब भी कुछ रह गया बात करने के लिए, रोहित प्लीज, बैठ जाओ, मैं सर्फ इतना जाना चाहती हूँ, क्यों तुमने जो कुछ भी कहा, क्या वो तुम्हारा आख्री फैसला है, क्यों, क्या तुम्हें अभी भी लगता कि तुम उझसे कभी मिलना नहीं चाहती, बिलकुल, तो फिर मुझे मेरा बेटा चाहिए, क्या, क्या कहा तुमने, मैं सोनु का अपने साथ रखना चाहती हूँ, सोनु तुम्हारे पास रहे, क्या बाकवास कर रहे हूँ तुम, यह तुमने सोच भी कैसे लिया, जब उसे तुम्हारी जरुरत थी, तुम उसे छोड खुश रहेगा, तो क्या, मेरे साथ खुश नहीं है, एक मिनट, एक मिनट, तुम कहना क्या चाहरी हो, क्या मैं उसे खुश नहीं रह सकता हूँ, मैंने इसा नहीं कहा रहे, तुम क्या समझती हो, क्योंकि तुम्हारे बस पैसा है, एक बंगला है, तीन गाडिया है, तुम तुमसे ज्यादा खुशी दे सकती हो। रोइद प्लीज चिलाओ। क्यों नहीं चिलाओ। I don't care for your society. देखो, मैं उसकी माँ हूँ और यह हग तुम उससे छीन नहीं सकती। और तुम भी मेरा हग छीन नहीं सकती हो। मैं उसका बाप हूँ और वो मेरे साथ ही रहेगा। मैं सोनु को पाने के लिए अदालत तक चाहूँगी। पिनक कैसे बजा रहा हूँ इदम दाड़ी के जैसे ना। I'm sorry Daddy, मैंने पियानो को हाथ लगाया। इस नोटिस के मुताबिक मिसेश करन आपसे तलाग चाहती है। और वो यह भी चाहती है कि बच्चा उनके हवाले कर दिया जाए। मुझे सिर्फ अपना बेटा चाहिए। देगे मिसेर रोईत, इससे पहले कि यह केस में अपने हाथ में लूँ, मैं आपको एक बास साफ कह देना चाहता हूँ, कि इस तरह के मुकदमे में ज्यादातर फैसला मा के हख में जाता है। लेकिन फिछले देड़ दो सालों से मैं उसकी देखबाल कर रहा हूँ, पचास साथ हजा रोपे लग जाएंगे, चाहे आप केस जीते हैं या हारें, आपके पास इतना पैसा है? हाँ, आप केस तैयार कीजें. ठीक है, आप अगले बुद्वार को आ जाएए दज बले, हम केस के बारे में बात कर लेंगे, और हाँ, आप एडवांस में बीस हजार रोपे लिए आईएगा, ठीक है? हाँ. मैं इन सारे इंस्रुमेंट्स का पंदर हजार रोपा दे सकता हूँ. पंदर हजार? किसे असाब से? अरे सिर्फ प्यानों का बीस हजार मिलना चाहिए मुझे, सारे इंस्रुमेंट्स का मुझे कम से कम चालिस हजार मिलना चाहिए. अरे साब, ये मेरा धंदा है, मुझे भी दो पैसे कमाने है. चलिए, कम से कम पचीज हजार तो दीजे. अरे मैंने बोला ना साब आपको, मैं 15,000 पे से जादा नहीं दे सकता. ठीके, ठीके, आप जाएए. आरे साब, आप तो नाराज होगे. हमको बेचना नहीं है, साब, आप जाएए, प्लीज. ठीके, साब, आपका माल है आपकी मर्जी. ठीके, चलता हूं साब, नमस्कार. जाएए. वैसे टाइम खोटी किया, पता नहीं क्यों मुला लिया मुझे. बेकार में. तू पागल होगे है? तेरे इंस्रुमेंट्स की कदर ये कबाड़ी लोग करेंगे? खाम खाम परेशान हो रहा है. तुझे पैसों की ज़रूरत है, तु मेरा फरनीचा बैच दे. नहीं करनिया जी, आपने वैसी मेरे लिए बहुत कुछ किया हुआ है. मैं अपने गाने बेच दूँगा. गाने बेच देगा? किसको? अमर कॉशिक को. तू तो सच मुझ पागल होगे. वो मुझे हर गाने एक हजार उपए देने को तयार है. और नाम किसका होगा? उनका. नहीं, रोविद. तुम ऐसा नहीं करना चाहिए. ये सारी मेनद तुम्हारी है. तुम्हारे सारे सपने, सारे अर्मान. कि तुम किसी और के नाम से कैसे कर सकते हो? तुम्हारे गाने बहुत अच्छे हैं, रोविद. और उसकी शौरत सिर्फ तुम्हें मिलनी चाहिए. मुझे भी ऐसी लगता था, कि मेरे गाने बहुत अच्छे हैं. लेकिन इतने सालों की कोशिश के बाद, अगर किसी और को ऐसा नहीं लगता, तो शायद मैं ही गलत हूँ. शायद मेरे गाने वाकई बेकार हैं. मैं यह यह नहीं मालता. रोविद, तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो. हो सकता है. लेकिन इन्हें बेचकर, अगर मुझे सोनू मिल जाता है, तो यह गाने मेरे लिए अनमोल हैं. वरना सिर्फ कावस पे कुछ लकी रहे. कावस लोड़ी प्राम्न वाल्थी वे ठामındaki क्यों अगरे बीके रहे? यह यहू जाता हैं. यह यह दु मुख लगदाएं. मृविद सुमील ुझे खिर्फ डामाइं. मैं डामादा हैं? मैं तुम हुतभी गड़ी आज़ा. दिल मेरा चुराया क्यों जब ये दिल तोड़ना ही था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मूमोडना ही था वाइब लगाया क्या दोड़ना क्यों है वाइब नवै थो क्यां बाता ही दोड़ना ही जदी टेजिल आवाइब वाइब। जुए शुए। ओ दिल को धड़कना तुने सिखाया दिल को तड़पना तुने सिखाया आँखों में आशु छुपे थे कहीं इनको छलकना तुने सिखाया सीने में बसाया क्यों दिल से जब खेलना ही था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मुमोडना ही था दिल मेरा चुदाया क्यों क्यू लगत की लेगता हुआ है कि ता तुने सिखाय क्या ही कि वाहता हुआ है क्या fast a little मिलती थी नजरे जब भी नजर से उठते थे शोले जैसे जिगर से सासों से निकला जैसे धुआसा बनता था मुझे से जीते ना मरते आग क्यों लगाई जब दुझाये दिल छोड़ना ही था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मो मोड़ना ही था और आप दोस्तों इस साल के बेस्ट म्यूजिक डिरेक्टर का भीड़ना दिल मेरा छुराया क्यों तो आमार लाशे झाल झाल यह जो आज जो आज़ आज़ाए यह जो आज़र आज यह जोर्ट है यह जोर्ट कुमार के वकेल मिस्सर भती जाने मुझे आज यह चिठी वेजिये जिसमें उन्होंने अपनी पत्नी मिसिस किरन को डिवॉस देने की शर्ट मंजूर को ने शर्ट मगर मेरे क्लाइंट की दूसरी शर्त कि उनका बेटा सुनिल कुमार फॉरण उनके हवाले कर दिया जाए वो ना मुन्जूर कर दिया इस शर्त में ये मुकदमा सिर्फ इसलिए है कि ये बच्चा किसके पास रहेगा दलिल शुरू करने से पहले मैं कुछ गवा पेश करना चाहूँगा ये वाकिल बहुत सॉलिड है मैं जो कुछ भी कहूंगी सच कहूंगी सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी मिस्छी दरामदैर क्या आप अधालत को आपकी बेटी मिस्छ इस किरन के बारे में कुछ बताएंगी मेरी बेटी एक बहुत ही सीधी साती लड़की है जो अच्छे घराने की लड़कियों के लक्षन होते ही वो सब है उसमें बहुत ही आग्या-कारी लड़की है वो तो आपकी मर्जी के खिलाफ उसने रोहित कुमार से शादी क्यों की? बस ये एक ही भूल उसने जिन्दगी में की है जिसका नतीजा उसे आज तक बुगतना पड़ रहा है इस साथ मिने उस पर इतने चुल्म ठाय है कि आदी रात को उसे घर छोड़ कर जाना पड़ा थैंक्यू मिस्जर रामदयल आप जा सकती है मिस्जर रामदयल रोहित कुमार के के रखक्तर के बारे में आप अदालत को कुछ बताएंगे उसके बारे मैं क्या बोल। इस आदमी का कोई character ही नहीं, उसके बारे में क्या बोल सकता हूँ? मेरे हिसाब तो ये एक नमर का बदमाश और आवरा आदमी, इसकी बोली सुरत पे मज जाईएगा, इसी सुरत और बातों की जहांतों से इसने मेरी बेटी को पसा है, अच्छा? ये कहके कि बहुत बड़ा singer, बहुत बड़ा music director बनने वाला, लेकिन आज ये उसी कठे में है, वह वहां से मेरी बेटी निकल के कहां से कहां पहुँच गई? और हम नहीं चाहते, कि सोनु इसके साथ रहके इसी की तरह आवरा और बदमाश बने. Thank you Mr. Ramadar. अपनी जिम्मेदारियों को समालने में, रोहित कुमान ने कभी कोई थिशकी चाहट दिखाई? जी नहीं. उन्हें टालने की कोशिश की? जी नहीं. अपने बेटे की प्रती कभी कोई लापरवाई, जुंजलाहट खीच? जी कभी नहीं. बलकि उस जादा से जादा वक्त अपने बेटे के साथ ही गुजारता है. उसके साथ हसना, खेलना, कहानियां पढ़के सुनाना, घुमाने ले जाना. सुनी ली उसकी जिंदगी है. उसका सब कुछ. मैंने बहुत कम ऐसे बाप देखें, जो अपने बच्चे के लिए इतना सब कुछ करते हैं. शुक्रिया फरीदा जी, बहुत बहुत शुक्रिया. That's all your honor. Your witness Mr. Bhojwani. फरीदा जी, आप Mrs. Kiran को कितने सालों से जानती है? करीबन साथ साल से. Good. कभी भी Mrs. Kiran ने आपको अपनी जाती जिन्दगी के बारे में कुछ बताया था? Objection me lot. Mrs. Kiran की जाती जिन्दगी के सवाल सिर्फ Mrs. Kiran से ही किया जाने चाहिए. Overruled. अपनी जाती जिन्दगी के बारे में कुछ बताया था? जी. क्या? अरसल वह खुश नहीं थी. खुश नहीं थी? किसे? रोहित से. क्या Mrs. Kiran ने आपको कभी भी ये कहा था कि रोहित कुमार को अपने बेटे की बिलकुल परवाह नहीं है? परिदाजी जवाब दीजिए मैंने सुना नहीं. अगर तुम इतनी ही दुखी हो तो तुमारे लिए घर छोड़ना ही बहतर होगा. यानि कि रोहित कुमार को अपने बेटे की बिलकुल परवाह नहीं थी. अब ये बताये फरिदाजी की आपने कभी भी Mrs. Kiran को घर छोड़ने की राई दी थी? जी नहीं. घर छोड़ने के तीन दिन पहले फरिदाजी आपने नहीं कहा था कि अगर तुम इतनी ही दुखी हो तो तुमारे लिए घर छोड़ना ही बहतर होगा. हा लेकिन मैंने ऐसा कभी सोचा नहीं था कि वह वाकिया ऐसा कुछ कर भी अगर तुम इतनी दुखी हो तो रोहित से अलग हो जाना ही तुमारे लिए बहतर होगा. लेकिन किरन मेरी अच्छी दोस्त थी और मुझे उसकी फिकर थी और आप भी है इसलिए मैंने उससे जो कुछ भी कहा था वो इसलिए का मतलब यह हुआ फरीदा जी कि आपको भी यह लगा था कि अगर किरन रोहित के साथ रहती तो या वो पागल हो जाती या उसका नर्वस कर रही हो रोहित बिलकुल बदल गया है और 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 वो पहले जैसा नहीं रहा है किरन प्लीज मेरी बात सुनो और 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 अगर आप नहीं जाती तो इसे अदालत की तोहीन मना जाएगा मिस्टर भातीजा या आप कैसा केस लड़ने मेरी समझ में नहीं आ रहा है इस तरह तो हम लोग केस हार जाएगे प्लीज हड़ी आप उनके वकील को देखिए हमारा हर गवाह सच कह रहा है फिर भी वहना जूट साबित कर रहा है तो आप क्या चाते हैं आप क्या चाते हैं क कि मैं भी जूट बोलूं गोजवानी की तरह टुच्चे पन पर उताराऊं फिल्मी मैगजीन की तरह मिस्स किरन की जादी जिन्दगी में गंद उचालूं यह थाबित करूं कि वह पागल है या गहर मर्दों के साथ सोती है लेकिन यह सच नहीं है आपको सच की फिक्र है य बोलिया मैं वैसे केस लड़ता हूं बोलिया मैं भी उसकी तरह जूटी गवाई पेश कर सकता हूं करूं जी नहीं आप इमांदारी से केस लड़िए आम सॉरी और आज उसे देखिए कैसे आपके लिए उसने अपने आपको संभाला है मेरे खाल से वो एक आदर्शनारी है शीज दी अल्टमेट वूमन थैंक्यो मिस सुनी तब मिस्टर बदीजा नो कोशे नहीं हो रहा नर मिलोर मेरा अगला गवाह है मिस्टर मूल चंद गंगर कौन है यह हमारे मौले का बनिया है मेरी इसके साथ बंती नहीं है आपने कुछ बताया ने इसके बार मुझे मुल्चन जी आपकी दुकान रोहित कुमार के घर के नीचे है बिलकुल फिर तो आप रोहित कुमार को अच्छी तरह जानते होंगे बहुत अच्छी तरह सुनाएं आपकी दुकान से सारा सामान उधार में ले जाते हैं हमेशा फिर आपकी उधारी तो चुकाते ही होंगे नहीं नहीं उसके बावजूद आप उन्हें सामान उधार में देते रहें वो तो हम सबको देते हैं आप उमारी दुकान पर आओ तो आपको भी देंगे क्या आपने पुलिस में रिपोर्ट लिखवाने की धमकी दी थी जब इन्होंने शराब के नशे में धुथ होकर आपको मारा था अब वो तो मैं अगर आपकी पतनी के बारे में कुछ उल्टा सुल्टा बोलूं तो आप भी मुझे मारोगे उसका मतलब यह थोड़ा है कि आप बुरे आदमी हो अपने बच्चे सुनील को अरे सुनील के लिए तो वह अपनी जान दे दे वह अपने बच्चे को बहुत प्यार करता है वकिल साहिब उतना प्यार करता है जितना प्यार मैं अपने बेटे को नहीं करता उसी ने मरबाद किया है रोईत कुमार का गर जो आप से पूछा जाए उसी का जवाब दीजिए फैसला मज सुनाईए माफ करना जट साहिब मैं कोर्ट में पहली बार आया हूँ कोई भूल हो गई हो तो माफ कर देना ये तो इनों ने बुलाए है इसलिए मैं आया अब जाईए नहीं आपकी बात सच है आपकी बात सच है कि जब भी रोईत कुमार ने मेरे पैसे नहीं चुका है मैंने उनसे बहुत नफरत किये जगडा भी किया है लेकिन यहां सवाल मेरे पैसे का नहीं है उनके बेटे का है आप मुझसे पूछते ना कि वो क्या देगा अपने बेटे को आपको मालूम है लुट गया अपने बेटे के लिए वह आज आप जानते हैं यह कोड कचरी का खर्चा आसान होगा किरण देवी के लिए बहुत सब्究 बिएस डाले और वह आज उसके मुझसे को अपने नाम से चला रहे जा है और ये बातता आपको रूहित नहीं बताई होगी नहीं, रोहित कुमार क्या बताएं? मैं जानता हूं। मैं ने सुने… उनके गाने सुन-सुन के मेरे कान पब गए थे… वह गाना है ना Raja Korani से क्यार हो गया। वह गाना रोहित कुमार का मैं सच केता हूं… किरन जी। आप अपने बेटे से प्यार करती हैं? जी, बेहत. फिर भी आप उसे छोड़ कर चली गई, क्यों? रोहित का ये सोचना, कि मैं हमेशा नाकामयाभी ही रहूँगी. मेरी आत्मविशास्क तोड़ने लगा था. मैं ये मानने लगी थी, कि जरूर मुझ में कुछ कमी है. मैं उलज गई थी, अपने आपको खोने ही लगी थी. और इस पुलचन और गुड़न में, कबरा के मैंने खर चुड़ दिया. और उस वक मुझे यही लगा, कि सुनील की बेतर ही इसी में है, कि मैं उसे अपने साथ ना ले जाओं. तो फिर आज आप क्यों चाहती है, कि आपका बेटा आपके हवाले कर दिया जाए? मैं जानती हूँ, कि एक बार मैं उसे छोड़ के चली गई थी. यकीन मानिये, इस भूल के लिए मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर सकती है. लेकिन आज हालात बदल चुके हैं, और मुझे अपने आप पे पूरा भरोसा है. मैं सोनो की देखबाल अच्छी तरह से कर सकती हूँ. अखिर, पांट साल मैंने उसे समाला है. दो साल अलक रहने की ये सजा तो नहीं कि मेरा बच्चा उसे छी लिया जाए. और उसे भी मेरी ज़रुद है. मैं ये नहीं कहती, कि उसे अपने बाप की ज़रुद नहीं. लेकिन अभी वह बहुत चोटा है. और उसे अपने बाप से जाता अपनी मा की ज़रुद है. और मैं उसकी मा हूँ. मैं उसकी मा हूँ. तेंक यू मिस्स किरन, तरस्ट आल मेलाओड मिस्स किरन, अपने पती मिस्सरोईत कुमार के साथ आपने करीब छह साल कुजारे इन छह सालों में कभी आपको इन्होंने मारा पीटा? जी नहीं कोई गाली कलोज? नहीं अपने बेटे के साथ कोई जात्ती की? जी नहीं अपने पती को आप शरावी कहेंगी? नहीं इन्होंने आपके साथ कोई बेवभाई मेरा मतलब है किसी गैर औरत के साथ इनके तालुगात रहे? जी नहीं तब तो साफ जाहर है के आपने अपने पती को क्यों छोड़ा? खर ये बताईए मिसिस किरन कि शादी से पहले सबसे लंबा दाती रिष्टा आपका किस के साथ रहा? मेरे माँ ता पता के साथ? जिनके साथ आपने कोई 22 साल गुजारे होंगे जी फिर भी आप उनकी मरजी के खिलाब गई और रोहित कुमार से शादी कर ली, रैक? जी हाँ, क्योंकि मैं रोहित से प्यार करती थी आइसी अच्छा अपने माबाप को छोड़कर सबसे लंबा जाती रिष्टा आपका किस के साथ रहा? मेरे खियाल में मेरे बेटी सुनील के साथ जिसके साथ आप पांस साल रहीं और तब से अब तक सिफ एक बार मिली मिसिस किरन आपके पती यापको नहीं लगता ही सबसे लंबा जाधी रिष्टा आपका इनके साथ रहा? मिसिस किरन मैंने कुछ सुना नहीं जी कितने सालों तक ये रिष्टा रहा? शादी से पहले और शादी के बाद करीब साथ साल साथ साल इसका मतलब ये के वो रिष्टा जिसे समाज में हम शादी के नाम से जानते हैं, जिसे हमारी संस्क्रती में पवित्र और अटूट माना जाता है, सबसे एहम माना जाता है, उस रिष्टे को कायम रखने में आप नाकामयाब रहीं? Objection, me lord. Overruled. Mrs. Kiran, आप जवाब दीचे, please. बोलिए Mrs. Kiran, क्या आप मानती हैं कि इस रिष्टे को बरकरार रखने में आप नाकामयाब रहीं? नहीं मैं, नाकामयाब नहीं. नाकामयाब नहीं? तो इसे आप क्या कहेंगी? कामयाब? Mrs. Kiran, आपकी शादी तलाग तक पहुँच चुकी है. यह हम दोनों की नाकामयाब? हम दोनों नहीं, Mrs. Kiran, आप. आप नाकामयाब रहीं. अपने पती का घर छोड़तर आप चली गई थी, वो नहीं. इस रिष्टे को कायम रखने में आप नाकामयाब रहीं. हमारी शादी नाकामयाब रहीं. शादी नहीं, Mrs. Kiran, आप! आप नाकामयाब रहीं! जिन्दकी के इस एहम रिष्टे को कायम रखने में, आप नाकामयाब रहीं! हा या ना? से रहा जोर से बुलियो, Mrs. Kiran, मैंने सुना नहीं, हा या ना? हा! यह रानर! 22 साल के अपने मावाब की रिस्ते को इन्होंने एक दिन में तोड़ दिया! साथ साल के अपने पती की रिस्ते को इन्होंने एक पल में तोड़ दिया! तो इस बात की क्या गारंजी है, Your Honor? ये पच्चा मिल जाने के बाद ये उसे भी दो या तीन सार में नहीं छोड़ देंगी इरहनर आम तोर पर ऐसे जगड़ों में हमेशा औरत का पला भारी रहता है क्यूंकि वो एक औरत है एक मा है लेकिन इस वक्त सवाल बच्चे का है जहां तक मैं समझता हूँ, अदालत को ये फैसला करना है कि बच्चे की भलाई किसम है, सुनील की भलाई किसम है पिछले करीबं दो सालों से मैं उसके देख भाल करना हूँ कुछ चीजें सीखी है, और बहुत चीजों का एसास हुआ है और धीरे धीरे मैं समझ पाया हूँ, कि एक अच्छा बाप बनने के लिए क्या जरूरी है जरूत है धीरच की, जरूत है उसके साथ वक्त गजारने की गंटों तक उसकी अजीबजी बाते सुनना, सुनते सुनते ठक जाना लेकिन फिर भी उसकी बाते सुनते रहना उसके सैकड़ों सवालों का जवाब देना, जब भी उससे जरूत हो, उसके पास हैना ताकि उससे कभी अकेलापन महसूस ना हो और यह सब करने के लिए प्यार की जरूत है और मैं यह नहीं जानता के यह कहां लिखा है के एक और अरत मर्द से जादा प्यार दे सकती है के एक माँ अपने बच्चे को बाप से जादा प्यार करती है मैं यह नहीं कहता के इससे अच्छी परवरिश नहीं हो सकती लेकिन मैंने अपनी तरह से पूरी कोशिश की है मुझे कभी गुस्ता भी आता था मैं उसे डांट देता और वो रूट कर सो जाता हूँ लेकिन फिर हम दोनों सुबा उठते साथ नाश्ता करते हसते बाते करते जैसे को कुछ होए नहीं हो फिर मैं इसे स्कूल छोड़ने जाता है स्कूल से लोटते वो मुझे दिन बर की बाते बताता है रात को हम दोने साथ खाना खाते और फिर मैं उसे कानिया सुनाता है हमने अपनी एक दुनिया बनाई है बहुत प्यार से और अगर यह तूट गई तो फिर कभी बन नहीं पाएगी किरने समथ करना मेरी सत्वारा समथ करना किरने समथ करना प्लीज मेरी साथ दुबारे समथ करना कि अदालत को यह सोचना चाहिए कि आपके बेटे सुनिल की भलाई किस में है जी आपकी मुलाकाट जब पहली बार मिस्स किरम से हुई तब आप कौपर चीमरी रेस्टोरा में काम करते थे जी हम उस वक्त आपकी तंखा क्या थी तीन अजार रुपय महिना थ्री थाउजन निकाला नहीं गया था मैं मैंने वो नौकरी खुझ छोड़ दी थी नौकरी छोड़ दी मैंने तो सोचा था कि शादी के बाद आदमी के खर्चे और जिम्मेदारियां और बढ़ जाते हैं मुझे सिंदगी में आगे बढ़ना था एक कामियाब सिंगर बना था मुझे और बनने के लिए आपको बहुत ओफर्स आया होंगे मुझे एक ओफर आय थी अमर कौशिक की अमर कौशिक के साथ लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपने उनकी कोई भी फिल्म में गाना गाया हो या गाया था मैंने वो फिल्म छोड़ दी वो भी छोड़ दी क्यों हमारे बीच आपकी तनखा क्या थी मिस्टरोई मैंने सुना नहीं इस बार आपकी तनखा क्या थी ड़ाई अजार रुपय को पहले तीन हजार और अब भाई हजार मिस्टरोई अब पहले ऐसा इंसान होंगे जो तरक्की की सीड़ी उपर से नीचे की तरफ चड़ते हैं और मुझे नहीं लगता कि इसमें आपके बेटे की फलाई है एन्यवे तेरा सप्टेमबर की रात को आपने कौपर चिमनी रेस्टोरा के कैशियर से पांच हजार रूपिये लूटने की कोशिश की तेखिये लूटने की कोशिश ने की थी मैं से तरी गुधार मांग रहा था जबरदर्स्ती पैसे चिनने के कोशिश की थी और जब वहां के वेटरों ने आपको पकड़ना चाह तो आपने उनके साथ मार्पीड भी की थी हा या ना आप मेरी बात का जवाब सिर्फ हा या ना में दीजी हा या ना देखिया मैं जवाब ही देनी कुश्र कर रहा हूं जो में हा या ना में नहीं नहीं दे सकता मिस्टर मेरे से मैंने स्रे रांस किया था तो मैं तीन था मैंनों में कड़वाज दे था मिस्टर रोहिद कुमार आप चिलाना बन करिया वन्हा इस इदालत की तौहीर माना जाएगा आपने हवालत की हवाखाई थी या नहीं जी हाँ नाँ मिस्टर रोहिद क्या आपने आपको एक जिम्मेदार बाप समझते हैं जी तो क्या यह सच है कि आपकी लापरवाई की वज़से आपका बेटा सुनेल अपनी एक आग खोने वाला था आपका बेटा सुनेल अपनी एक आग खोने वाला था देखिए वो बाक में खेल रहा था और वो गिर गया वो आपकी लापरवाई से गिर गया था मिसर्ड रोहिद और इसकी वज़े से वो अपनी एक आग खोने वाला था देखिए वो एक हादसा था जो किसी के साथ नहीं है कि आपनी अपनी पत्नी मिसिस किरन से कहा था कि वो आपकी लापरवाई की वज़े से गिर गया था और अपनी एक आग खोने वाला था मिसर्ड रोहिद बताईए क्या यह सच है या नहीं जी तो आप मानते हैं कि आपकी लापरवाई की वज़े से आपका बेटा अपनी एक आग खोने वाला था क्या है मुझेने मालम ता मेरा वकील ये बात कोट मिलाएगा उसने तो मुझसे बहुत सारे चीज़े पूछी थी मैंने तो सिर्फ उसके सवाला को जवाब दिया मैं जानती है तुम्हारी गलती नहीं थी मेरा यकीन कर रूमेने यह जान मुझकी नहीं किया प्लीज विलीब में रोहित रोहित प्लीज तमाम गवाहों के बयानों को सुनने के बाद अदालत इस भाइसले पर पहुची है कि बच्चा सुरेल कुमार मिस्स किरन के हवाले कर दिया जाए कंग्रजूनेशन्स मिस्स किरन कंग्रट्युलेशन्स आद्टाड़ी तैदी आचा स्कूल बन शुट्टिया शुरू ये पता है एक बने के चुटिया है दाड़ी हम लोगे चुटियों में माथेरान जाएंगे न आइस्क्रीम खाओगे नहीं मुझे गोला चाहिए चलो पता है दाड़ी मेरे क्लास के सारे बच्ची स्कूल ट्रीप पर सिमला जा रहें लेकिन मैं उनके साथ ही जाओंगा मैं तो आपके साथ माथेरान जाओंगा हम लोगों तो बहुत मजा करेंगे सिर्फ हम और आप है ना दाड़ी दाड़ी हम लोग उदर काइट्स बहुत उड़ाएंगे और हम लोग क्रिकेट का सामान भी लेके गए मालो कल जो ये सारी दुनिया साथ मेरा नहीं देगी कौन है फिर मेरी मन्जिल का हमसफर सोनो मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ ये ले बेटा मेरी तरफ से प्रेजन सीजन बॉल क्रिकेट खेलने को आना हम लोग मैच खेलेंगे हाँ और तुम मेरी टीम में खेलेगा समझे हम दोनों मिलके इस बनिय की टीम को हरा देंगे येस रामडेल सेट का फोन है था कि उडर से गाड़ी निकल गया है अच्छा जर सामान उठाओ हम लोग नीची चलते हैं मत रो सोनो चलो ममी कहां बहुत मसा आएगा तुमको वहां बहुत सारे खिलोने होगे तुमारे लिए और फिर मैं भी तॉआँगो तुमसे मिलने के लिए है ना कम ओन चेरब परीदा जरा इसको नहीं चले जाओ मैं अभी आता हूँ ठीक है तुम्हारा बैट कहा है सुनील बैट कहा है तुम्हारा बूल गया होगा मैं लेकर आता हूँ सुनी टुम्हारा बाता है ज्शार वेदान मैं लेकर झुम्हारा… पाइप, पाइप! Sonu नीचे गया. Rohit, मैंसे कुछ. क्या? यह सोनू का बैट है, ऊपर ही बूल गया था मैंने कली क्रिकेट का सारा समान करीजा क्यों, अब यह बैट उसके ठीक नहीं है किया नहीं, मतलब मुझे अचाना कियादा है कि सोनू को क्रिकेट का बहुत शौक है और यहीं नहीं, मैंने वो सारे खिलाने करीदे जो से हमेशा चाहिए थे और यादते हो, मैंने उसका कमरा बिल्कुल वैसे बना जैसे यहाँ है वही बिस्टर, वही छोड़ी स्टेबल, वही अलमारी यहाँ तक मैने बीवारों के रंग भी पता क्योंकि मैं चाहती थी, कि जब सोने सुबह उठे, तो उसे लगे कि वो अपने ही घर में है और मुझे ऐसास हुआ, यही उसका गर है पेचांची उससे कहने ही बता रहू है हुआ, सोर्य ही एरेगा यही उसका है पिछले रिनों, हमारी जिद्दगी, हमारी चस्पान एक खोली की नाबन के लोगों के साब में आगे मुझे मालो मैं, तुम्हें भी बहुत दुख हुआओगा आज मैंने चाना, कि इंसानी रिष्टा से बढ़कर और कोई चीज नहीं होगी हम सारु रोए जो कुछ भी हो उसके लिए हम सारी हो सारु, तुम यही रोगे बापा के पास यही तुमारा घर है के रन यह घर तुमारा भी है यही तुमारा टा यही तुमारा उसके सा-णचा यही तुमारा भी हो के इंसर लोगे Captions झाल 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 झाल